दोस्तों, अगर आपका SBI bank में अकाउंट है और आप अपने SBI bank account की internet banking को एक्टिवेट करना चाहते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से, तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। एंड दोस्तों, उसी के साथ अगर आपने योनो एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन किया था, अपना user name and password create किया था, लेकिन अभी जो है आप login नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि आपको आपका यूज़र नेम एंड पासवर्ड भूल चुका है, तो दोस्तों आप किस तरीके से उसे रिकवर कर सकते हैं। एंड वही जो यूज़र नेम एंड आपका पासवर्ड होता है, जो कि आप योनो एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन करते time user name and password रखते हैं, वही आपकी internet banking का भी यूजर नेम एंड पासवर्ड रहता है। तो दोस्तों, योनो एप्लीकेशन में आपको अपना यूजर नेम एंड पासवर्ड किस तरीके से क्रिएट करना है, उसके लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आपने अपना यूजर नेम एंड पासवर्ड पहले से क्रिएट किया हुआ है और वो अभी आप भूल चुके हैं, तो उसे कैसे आपको रिकवर करना है, तो चलिए वो जानते हैं। दोस्तों, आपको अपने मोबाइल में सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और गूगल में आपको टाइप करना है SBI login. जैसे ही आप ये सर्च करेंगे दोस्तों, फर्स्ट लिंक आपके सामने आएगा State Bank ऑफ इंडिया का। सिंपल आपको इस लिंक पे क्लिक कर देना है एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा SBI login का। दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और इसे डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है। एंड उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू टू login का। सिंपल आपको कंटिन्यू टू login के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों, नेक्स्ट पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आप जो है internet banking का user name and password enter करके login कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड नहीं पता है तो सिंपल आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है फॉरगेट यूज़र नेम का। आपको यहाँ पे फॉरगेट यूज़र नेम के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको ट्रबल login का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट माई login password. अगर आप अपना पासवर्ड यहाँ पे रिकवर करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसे सेलेक्ट रहने देंगे। लेकिन दोस्तों, हमें सबसे पहले अपना यूज़र नेम रिकवर करना है, तो हम यहाँ पे फॉरगेट माई login password के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिल जाएगा सेकंड वाला फॉरगेट यूज़र नेम। तो सिंपल आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको अपने bank account की डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे CIF number enter करना है। CIF number जो है आपकी SBI bank की पासबुक पे आपको देखने को मिल जाएगा। एंड उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है, इंडिया। एंड उसके बाद जो है आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो है यहाँ पे एंटर करना है, जो कि आपके SBI bank account में रजिस्टर्ड है। एंड उसके बाद नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। डिटेल्स एंटर करने के बाद दोस्तों आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों, यहाँ पे जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी गया होगा, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा login user name has been sent to your registered mobile number, login user name is, आपका यूज़र नेम जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, इस तरीके से जो है आप अपने internet banking का यूज़र नेम रिकवर कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो है आपको अपना Password Recover करना है, उसके लिए बैक आपको यहाँ पे इस पेज पे आना है और यहाँ पे अब आपको forget user name login password के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
एंड उसके बाद जो है अब आपको यहाँ पे फॉरगेट माई login password को ही सेलेक्ट रहने देना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा, यहाँ पे आपको अपनी डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम एंटर करना है जो कि अभी आपने यहाँ पे रिकवर किया। एंड उसके बाद आपको अपना bank account नंबर एंटर करना है जो कि आपकी पासबुक पे होगा। एंड उसके बाद आपको अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है इंडिया। एंड उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर देना है। एंड उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे एंटर कर देना है। एंड उसके बाद नीचे कैप्चा कोड आपको देखने को मिलेगा, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक बार फिर से ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे, using ATM card details, using profile password, reset your login password with branch activation. तो दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आपके पास SBI bank account का आपका ATM कार्ड है तो आप अपने ATM कार्ड की डिटेल्स एंटर करके अपना पासवर्ड फॉरवर्ड कर सकते हैं। एंड अगर आपको यहाँ पे अपना प्रोफाइल पासवर्ड पता है तो यहाँ पे आप सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास ATM कार्ड नहीं है और प्रोफाइल पासवर्ड भी नहीं है तो आप थर्ड वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, जो कि ब्रांच एक्टिवेशन के थ्रू आपका पासवर्ड जो है वो यहाँ पे रीसेट होगा। उसके लिए आपको ब्रांच विजिट भी करना पड़ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास ATM कार्ड है तो आप यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ कर लेंगे एंड उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको कार्ड नंबर देखने को मिल जाएगा एंड डिस्प्ले नेम जो भी आपका नेम है वो देखने को मिल जाएगा एंड कार्ड टाइप देखने को मिल जाएगा एक्टिव। अगर आपके दोस्तों यहाँ पे दो ATM कार्ड्स हैं तो यहाँ पे जो है आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है जो कि अभी एक्टिव है। एंड यहाँ पे जो है हम अपने ATM कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद जो है आपको कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों उसके बाद आपको अपनी डेबिट कार्ड की डिटेल्स जो है वो यहाँ पे एंटर करनी है। आपका कार्ड नंबर यहाँ पे आ जाएगा, आपको लास्ट के four digits and first four digits देखने को मिल जाएंगे। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे अपना कार्ड होल्डर नेम एंटर करना है एंड उसके बाद वैलिड टू एक्सपायरी डेट यहाँ पे एंटर करनी है। एंड उसके बाद जो भी आपके ATM कार्ड का पिन है वो यहाँ पे एंटर करना है और यहाँ पे आपको नीचे कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, ये captcha code same to same आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा your debit card validation is successful. दोस्तों कुछ सेकंड वेट करने के बाद जो है आप ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो जाएंगे और यहाँ पे आपको न्यू login password एंटर करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है अब आपको अपना न्यू पासवर्ड एंटर कर लेना है। जो भी आप अपने SBI internet banking का login password रखना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे एंड उसके बाद कंफर्म करेंगे।
और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों आपको देखने को मिलेगा your login password has been reset successfully. तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना पासवर्ड भी रीसेट कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको login करना है। चलिए मैं आपको login करके दिखा देता हूँ। आपको इसी पेज पे आ जाना है और जो आपने यूज़र नेम एंड पासवर्ड को रीसेट किया है तो वो यूज़र नेम एंड पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। और नीचे आपको यहाँ पे एक कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, ये ऊपर बॉक्स में आपको एंटर कर देना है और उसके बाद login के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको गाइडलाइंस देखने को मिलेंगी, आपको सिंपल इन्हें एक्सेप्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे सक्सेसफुली login हो जाएंगे। अब आप यहाँ पे अपनी SBI की internet banking को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप internet banking के थ्रू अपने bank account में अपनी ईमेल आईडी, पैन नंबर कैसे ऐड कर सकते हैं और अगर आपको SBI internet banking के थ्रू किसी को पैसे ट्रांसफ़र करने हैं तो वो किस तरीके से कर सकते हैं, वो आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों इस तरीके से आप अपने SBI bank account के internet banking का user name and password recover कर सकते हैं और इसी यूजर नेम एंड पासवर्ड से आप योनो एप्लीकेशन में भी login कर सकते हैं। दोस्तों I hope कि इस वीडियो में आपको डिटेल में समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिएगा और अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिएगा ताकि आगे भी आपको हमारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.